नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रूपचंद। आप देख रहे हैं YouTube channel Roop Chandra tricky GS Guru में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, इस समय हमारी जो टॉपिक चल रही है, किसकी कौन सी टॉपिक चल रही है, ये जो है प्राचीन भारतीय इतिहास स्रोत का दूसरा पार्ट चल रहा है। और जो दोस्तों विदेशी लेखक आए थे उसी के बारे में चर्चाएं हो रही हैं, यानी जो विदेश, विदेशी लेखक आए थे उनसे भी हम लोग को प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। तो अगला लेखक है दोस्तों इत्सिंग। इत्सिंग ये जो है दोस्तों सातवीं शताब्दी में, सातवीं शताब्दी में भारत आया था तथा नालंदा एवं विक्रमशिला विश्वविद्यालय का वर्णन किया। तो इससे भी हम लोग को प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में जो है जानकारी मिलती है, है कि नहीं। दोस्तों हम लोग जानते हैं नालंदा, नालंदा भारत का सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय है और जो है तक्षशिला जो है विश्व का सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय है, है कि नहीं। नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ है दोस्तों? ये बिहार में है। तो इत्सिंग, इससे भी हम लोग को प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। अगला लेखक है दोस्तों अरबी लेखक। अरबी लेखक, अरबी लेखक कौन कौन थे? पहला है दोस्तों सुलेमान। सुलेमान दोस्तों यह जानते हैं हम लोग, यह जो है नौवीं शताब्दी में भारत आया था। अब दोस्तों शताब्दी की बात आई है, शताब्दी कितने वर्षों की होती है? शताब्दी जो है सौ वर्षों की होती है। तो सुलेमान ये अरबी लेखक है दोस्तों, यह नौवीं शताब्दी में भारत आया था तथा पाल एवं पाल एवं प्रतिहार शासकों के बारे में लिखा। पाल हम लोग जानते हैं दोस्तों इसका संस्थापक कौन था? गोपाल, है कि नहीं। पाल एवं प्रतिहार शासकों के बारे में लिखा। अगला लेखक है दोस्तों, तो इससे भी हम लोग को प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में जो है जानकारी मिलती है। अब अगला लेखक है दोस्तों अलबर्नी। अलबर्नी हम ये मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, बहुत बार परीक्षाओं में पूछा गया है। यह जो है दोस्तों किसके शासनकाल में आया था? महमूद गजनवी के समय में सम-, समकालीन था, यानी महमूद गजनवी के साथ जो है भारत आया था। इसकी प्रसिद्ध पुस्तक है, इसने जो है दोस्तों तहकीक ए हिंद या किताबुल उल हिंद इसकी प्रसिद्ध रचना है। तहकीक ए हिंद या किताबुल उल हिंद की इसकी प्रसिद्ध रचना है, जिसमें जो है दोस्तों भारत के निवासियों के बारे में वर्णन किया गया है। इसमें जो है भारत के निवासियों के बारे में वर्णन किया गया है, यानी भारत के निवासियों का कैसे रहन सहन था, उनका आर्थिक जीवन, सामाजिक जीवन कैसा था। तो अलबरूनी जो है दोस्तों इसकी प्रसिद्ध पुस्तक है तहकीक ए हिंद या किताबुल उल हिंद, या महमूद गजनवी के समय में समकालीन था। और दोस्तों हम लोग जानते हैं महमूद गजनवी के बारे में इसके बाद पढ़ेंगे हम लोग। और यह जो है भारत में सत्रह बार आक्रमण किया था महमूद गजनवी, तो इसी के समकालीन था कौन? अलबर्नी। इसकी प्रसिद्ध पुस्तक क्या है दोस्तों? तहकीक हिंद या किताबुल उल हिंद, है कि नहीं। तो इतना हम लोग को मालूम रहना चाहिए। तो इससे भी ये जो तहकीक हिंद है या किताबुल उल हिंद है, इससे हम लोग को प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। तो इतना हम लोग को मालूम रहना चाहिए, है कि नहीं। अब है दोस्तों नेक्स्ट है <clears throat> पुरातात्विक स्रोत। पुरातात्विक स्रोत दोस्तों किसे कहते हैं हम लोग? पुरातात्विक स्रोत उसे कहते हैं दोस्तों जो खुदाई वगैरह में प्राप्त हुए, है कि नहीं, जैसे मोहर हो गए, सिक्के हो गए, अभिलेख हो गए, है कि नहीं, जो खुदाई में प्राप्त हुए उसे हम लोग पुरातात्विक स्रोत कहते हैं। यानी जो सिक्के उक्के प्राप्त हुए दोस्तों, हम लोग देखते हैं सिक्का ये किस सन का है, उन्नीस सौ पंचानवे है, कब कहे तो हम लोग किससे अंदाजा लगा सकते हैं कि ये सिक्का इतने वर्षों का होगा, है कि नहीं। यानी पुरातात्विक यानी जो खुदाई में प्राप्त हुए उससे भी हम लोग को प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। तो दोस्तों देखते हैं हम लोग पुरातात्विक स्रोतों के अंतर्गत क्या-क्या आते हैं, है कि नहीं। यानी जो है खुदाई में जो प्राप्त हुए पुरातात्विक स्रोतों के अंतर्गत क्या-क्या आते हैं। तो दोस्तों पुरातात्विक स्रोतों के अंतर्गत सबसे पहले अभिलेख, है कि नहीं, अभिलेख, सिक्के, मुहर, स्मारक, मूर्तियां, चित्रकला, भौतिक अवशेष जो दिखाई देते हैं जैसे वस्तुएं हो गए, है कि नहीं, भौतिक अवशेष, मृदभांड, ये दोस्तों मृदभांड क्या है, मिटका वगैरह, आभूषण आदि आते हैं, है कि नहीं। यानी पुरातात्विक स्रोत के अंतर्गत ये सब अभिलेख, सिक्के, मुहर, स्मारक, मूर्तियां, चित्रकला, भौतिक अवशेष, मृदभांड, जो मटका वगैरह नहीं होता है वही सब, मृदभांड, आभूषण आदि आते हैं, है कि नहीं। अब दोस्तों देखते हैं हम लोग <coughs> सिक्के। सिक्के दोस्तों सिक्के का अध्ययन पर परीक्षाओं में पूछता है, सिक्का का, सिक्के का अध्ययन क्या कहलाता है। तो दोस्तों सिक्के के अध्ययनों को हम लोग क्या कहते हैं, न्यूमिस्मेटिक्स। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है। जो सिक्के के अध्ययन को हम लोग न्यूमिस्मेटिक्स कहते हैं, इसे हिंदी में क्या कहते हैं, मुद्रा शास्त्र कहा जाता है, मुद्रा शास्त्र कहा जाता है, है कि नहीं। तो दोस्तों भारत के प्राचीन सिक्कों को, अब देखो यहाँ भारत के प्राचीन सिक्कों को क्या कहा जाता था, पंचमार्क या आहत। प्राचीन सिक्कों को पंचमार्क। अब दोस्तों इसको हम लोग ट्विस्ट कैसे देखेंगे, पूछेगा भारत के प्राचीन सिक्कों को क्या कहा जाता था, पा से प्राचीन, प्रा से प्राचीन और पा से पंचमार्क, है कि नहीं। भारत के प्राचीन सिक्कों को पंचमार्क या आहत कहा जाता था। तथा साहित्य में इन सिक्कों को कर्षापण, मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट चल रहा है दोस्तों, तथा साहित्य में इन सिक्कों को कर्षापण कहा जा, कहा गया है। क्या कहा गया है, कर्षापण कहा गया है, है कि नहीं। अब बताइए दोस्तों, क्योंकि सिक्का चल रहा है तो इसके हम अंतर्गत और भी कुछ चीजें देख लेते हैं। जैसे सोने के सर्वप्रथम परीक्षाओं में पूछेगा, सोने के सर्वप्रथम लिखित सिक्के, सोने के सर्वप्रथम लिखित सिक्के किसने जारी किया, तो किसने जारी किया, कुषाण राजाओं ने जारी किया, कुषाण राजाओं ने जारी किए थे। सोने के सर्वप्रथम लिखित सिक्के पूछेगा, लिखित सिक्के किसने जारी किया था, तो कुषाण राजाओं ने जारी किए थे।
जबकि गुप्त शासकों ने सबसे अधिक सोने के सिक्के जारी किए थे। ये भी पूछ सकता है परीक्षाओं में दोस्तों, पूछेगा कि सोने के सर्वप्रथम लिखित सिक्के, लिखित सिक्के किस राजाओं ने जारी किए थे? तो लिखित सिक्के कुषाण, कुषाण राजाओं ने जो है जारी किए थे। जबकि गुप्त शासकों ने सबसे अधिक सोने के सिक्के जारी किए थे। तो सिक्के के बारे में दोस्तों इतना हम लोगों को मालूम रहना चाहिए, है कि नहीं? लेकिन पूछेगा दोस्तों शीशे के सिक्के सर्वप्रथम किसने चलाया था? तो सात से सीसा, सात से सातवाहन वंश, सातवाहन वंशों ने सबसे पहले जारी किए थे शीशे के सिक्के। पूछता क्या परीक्षाओं में कि शीशे के सिक्के सर्वप्रथम किसने जारी किए थे? तो शीशे के सिक्के सर्वप्रथम सातवाहन वंशों ने जारी किए दोस्तों। सात से सीसा, सात से सातवाहन वंश, है कि नहीं? सात से सीसा, सात से सातवाहन। पूछेगा शीशे के सिक्के सर्वप्रथम किसने जारी किए थे? सातवाहन वंशों ने। देखो दोस्तों कुछ ना कुछ ट्रिक हम लोग अपनाएँगे तभी याद होगा, नहीं कुछ जीएस ऊएस याद नहीं होता है जल्दी से। सात से सीसा, सात से सातवाहन वंश, है कि नहीं? बहुत सरला है। नेक्स्ट है दोस्तों, पूछेगा गुप्त काल में स्वर्ण सिक्कों को किस नाम से जाना जाता था? गुप्त काल में स्वर्ण सिक्कों को दिनार एवं चांदी के सिक्कों को रूपक कहा जाता था। गुप्त काल में दोस्तों जो सोने का सिक्का होता था, यानी जो स्वर्ण का सिक्का होता था उसे हम लोग दिनार कहते थे, एवं चांदी के सिक्कों को रूपक कहा जाता था, है कि नहीं? तो सिक्के से इतनी बातें हुई। अब दोस्तों आया है अभिलेख। अभिलेख किसे कहते हैं दोस्तों? अभिलेख, अभिलेख यानी लिख कर रखा हुआ लेख, कोई लेख लिख कर रखा हुआ है उसे हम लोग क्या कहते हैं? अभिलेख। देखो यहाँ है लिख कर, लिख कर रखा हुआ लेख को हम लोग क्या कहते हैं? अभिलेख कहा जाता है। लिख कर रखा हुआ लेख अभिलेख कहलाता है। अभिलेख दोस्तों मुहरों, प्रस्तर स्तंभों, प्रस्तर मीन्स क्या होता है? ये प्रस्तर माने होता है दोस्तों पत्थर। मोहरों, प्रस्तर स्तंभों, चट्टानों और ताम्र पत्रों में मिलते हैं। यानी जो अभिलेख कहाँ मिलते हैं दोस्तों? लिख कर रखा हुआ लेख मोहरों में, प्रस्तर स्तंभों यानी पत्थर के जो स्तंभ होते उसमें, चट्टानों में और ताम्र पत्रों में। पहले दोस्तों जो है ताम्र पत-, ताम, तांबे का पत्र होता था उसी में जो है लिखा जाता था, तो ताम्र पत्रों में मिलते हैं तथा मंदिर की दीवारों, मंदिर की दीवारों और ईंटों पर भी मिलते हैं। तो यहाँ से जो है अभिलेख मिलते हैं, ईंटों पर भी मिलते हैं। लेकिन दोस्तों पूछेगा सबसे अधिक अभिलेख कहाँ संग्रहित हैं, कहाँ रखे गए हैं? तो सबसे अधिक अभिलेख मैसूर संग्रहालय में संग्रहित हैं। कहाँ? मैसूर संग्रहालय में संग्रहित है, वहीं रखे गए हैं। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों। पूछेगा सबसे अधिक अभिलेख कहाँ है? मैसूर। मैसूर कहाँ है दोस्तों? मैसूर कर्नाटक में है। आप चले जाइए तो वहीं जो है स्थित है, है कि नहीं? तो इतना हम लोग को मालूम रहना चाहिए। <clears throat> अगला है दोस्तों, अभिलेखों में प्रयुक्त लिपियां, ये भी परीक्षाओं में पूछ लेता है कि अभिलेखों में जो प्रयुक्त लिपियां हैं वो जो है किस मॉडल लिखी गई हैं। लिपियां में इसको क्या होता है, लिपि माने लिखने का जो ढंग होता है, लिखने का जो तरीका है दोस्तों, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, उसी को कहते हैं हम लोग लिपि कहते हैं, है कि नहीं। तो दोस्तों पहली लिपि क्या है, प्राकृतिक लिपि, सबसे इंपॉर्टेंट प्राकृतिक लिपि। यह दोस्तों आरंभिक अभिलेख प्राकृतिक भाषा में लिखे गए हैं। आरंभिक अभिलेख अप्राकृतिक भाषा में ही लिखे गए हैं। पूछ, पूछ सकता है परीक्षाओं में दोस्तों, जो सबसे पहले अभिलेख थे यानी आरंभिक अभिलेख किस भाषा में लिखे गए थे, तो आरंभिक अभिलेख प्राकृतिक भाषा में जो है लिखे गए थे, है कि नहीं। अगला है दोस्तों ब्राह्मी लिपि। लिपि जो दोस्तों हम लोग जानते हैं, जो लिखने का ढंग होता है, तरीका, उसे लिपि कहते हैं, ब्राह्मी लिपि। अशोक के शिलालेख, अशोक के जानते हैं हम लोग, अशोक के शिलालेख ब्राह्मी लिपि में है, है कि नहीं। अधिकतर दोस्तों अशोक के शिलालेख किस लिपि में है, ब्राह्मी लिपि में है। यह लिपि जो है बाएं से दाएं लिखी जाती थी। परीक्षाओं में यह भी पूछ सकता है दोस्तों, पूछा जाता है कि जो ब्राह्मी लिपि किस दिशा से किस दिशा में लिखी जाती थी, तो, तो दोस्तों ब्राह्मी लिपि बाएं से दाएं, बाएं से दाएं लिखी जाती थी, है कि नहीं। इतना हम लोग को मालूम रहना चाहिए। अगला है दोस्तों यूनानी एवं आरामाइक लिपि। अरे माइक कहीं कहीं है, कहीं कहीं आरामाइक लिपि है, यूनानी एवं आरामाइक लिपि। यह दोस्तों जो है पाकिस्तान एवं पाकिस्तान एवं अफगानिस्तान में अशोक के शिलालेखों में इन लिपियों का प्रयोग हुआ है। कहाँ कहाँ? यूनानी एवं आरामाइक लिपि का प्रयोग पाकिस्तान एवं अफगानिस्तान में अशोक के शिलालेखों में इन लिपियों का प्रयोग हुआ है, है कि नहीं। तो इतना हम लोग को जो है मालूम रहना चाहिए। अब है दोस्तों महत्वपूर्ण अभिलेख एवं उनके शासक। महत्वपूर्ण अभिलेख एवं उनके शासक, है कि नहीं। महत्वपूर्ण अभिलेख एवं उनके शासक, कौन से अभिलेख के किसके शासक थे, दोस्तों परीक्षाओं में पूछा जाता है कि यह अभिलेख किस शासक से संबंधित है। महत्वपूर्ण अभिलेख एवं उनके शासक, है कि नहीं दोस्तों। ये पूरा जो है टेक्निक चलेगा दोस्तों, है कि नहीं दोस्तों। हम सब विषय जो है गहराई से पढ़ाएंगे, आप लोग हेडेक मत लेना। कोचिंग जो बच्चा कोचिंग नहीं कर पाएगा उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है, घर बैठे जो है पढ़े। महत्वपूर्ण अभिलेख एवं उनके शासक, एक तरफ है दोस्तों अभिलेख रहेगा और एक तरफ रहेगा क्या, शासक रहेगा। अभिलेख दोस्तों हम लोग जानते हैं, लिख कर लिखा हुआ लेख को क्या कहते हैं हम लोग, अभिलेख कहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है कि नहीं। इसके पहले भी जो है चर्चाएं हुई है। तो दोस्तों क्या है, प्रयाग, पहला है प्रयाग प्रशस्ति एवं एरण अभिलेख, दो अभिलेख, प्रयाग प्रशस्ति एवं एरण अभिलेख किस शासक से संबंधित है, समुद्रगुप्त से संबंधित है। अब इसको दोस्तों थोड़ा हम लोग ट्रिक भी देख लेते हैं। यहाँ प्रयाग, यहाँ एरण, ए ए प्रयाग चलना है। अगर प्रयाग गए हैं दोस्तों हम लोग किस लिए जाते हैं, स्नान करने के लिए जाते हैं, है कि नहीं। और जो है प्रयाग में स्नान करने गए हैं दोस्तों, यानी संगम भी गए हैं, तो वहाँ पानी रहता है। और पानी कहाँ रहता है, पानी रहता है समुद्र में, भाई प्रयाग नहाने गए हैं, नहाएँगे कहाँ? भाई जहाँ समुद्र रहेगा वहीं नहाएँगे, चाहे संगम हो चाहे जहाँ हो, पानी तो रहता ही है। और पानी रहता कहाँ है? पानी समुद्र में रहता है। तो प्रयाग प्रशस्ति ए ए ए प्रयाग चलना है। यहाँ देखो एस हो जाएगा एरण अभिलेख, प्रयाग प्रयाग है, एरण अभिलेख प्रयाग प्रशस्ति किससे है? समुद्रगुप्त से। यानी जो है सम कहा पानी कहाँ रहता है? समुद्र में। अब प्रयाग में गए हैं नहाने के लिए भाई तो पानी तो जरूर रहेगा, है कि नहीं? तो ऐसे हम बना के याद कर लेंगे। प्रयाग प्रशस्ति एवं एरण अभिलेख किस शासक से संबंधित है? समुद्रगुप्त, है कि नहीं? जिसे हम लोग दोस्तों भारत का नेपोलियन के नाम से भी जाना जाता है। समुद्रगुप्त तो हम लोग भारत का नेपोलियन भी कहते हैं, है कि नहीं? <coughs> अगला है दोस्तों भीतरी स्तंभ लेख, ये गाजीपुर में है भीतरी स्तंभ लेख। ये किस संबंधित है? स्कंद गुप्त से, है कि नहीं? भीतरी स्तंभ लेख, यहाँ है स्तंभ, यहाँ भी है स्कंद, दोनों मिल रहा है, ये याद हो जाएगा। भीतरी स्तंभ लेख किस संबंधित है? स्कंद गुप्त से। अब दोस्तों देखो, भीतरी यानी कहीं अंदर गए हम लोग, भीतर या अंदर दोनों एक ही चीजें होती है। अंदर जब दोस्तों अगर हम लोग अंदर गए हैं यानी भीतर गए हैं, कोई गुप्त गुप्त रहस्य यानी गुप्त बातें करने के लिए ही हम लोग भीतर या अंदर जाते हैं, है कि नहीं? भीतर हम लोग कब जाते हैं, भीतर या अंदर कब जाते हैं? जब कोई गुप्त बातें होती हैं, जब कोई, हाँ, कोई गुप्त बातें होती हैं, कोई गुप्त रहस्य होता है, तब हम लोग कहाँ जाते हैं? भीतर जाते हैं। तो भीतर स्तंभ लेख कहाँ है? गाजीपुर में है। और किससे संबंधित दोस्तों? स्कंद गुप्त से। तो वो गुप्त से क्या? गुप्त वंश। तो ऐसे हम लोग बना लेंगे। भीतरी स्तंभ लेख किससे संबंधित है? स्कंद गुप्त से संबंधित है, है कि नहीं? जैसे दोस्तों मास्की, मास्की अभिलेख, गुर्जर अभिलेख, ये दोनों कहाँ है, किससे संबंधित है, किस शासक से? अशोक से संबंधित है। अब देखो यहाँ दोस्तों मास्की, मास्की बना लेंगे माँ, माँ है कि नहीं? यहाँ माँ, यहाँ है गुर्जर, यानी माँ गुजर गई, यानी माँ गुजर गई, माँ, माँ से बनाएँगे मास्की अभिलेख, माँ गुजर गई, गुजर गई यानी चली गई इस दुनिया से। जो चला जाता है दोस्तों तो हम लोग क्या मनाते हैं? शोक मनाते हैं, है कि नहीं? शोक मनाते हैं, यानी माँ गुजर गई, माँ गुजर गई यानी मस्की यानी मौसी गुजर गई, इसे बना लेते हैं मस्की यानी माँ गुजर गई। जब माँ गुजर गई तो हम लोग क्या मनाते हैं? शोक मनाते हैं। शोक हो जाए क्या? शोक हो जाएगा अशोक, यानी मास्की अभिलेख एवं गुर्जर अभिलेख। गुजर गई, जो गुजर गया समझो मर गया, गुजर अभिलेख किससे संबंधित है? अशोक से संबंधित है, है कि नहीं? नेक्स्ट दोस्तों ग्वालियर अभिलेख, ग्वालियर अभिलेख एक किस शासक से संबंधित है? ये जो है राजा भोज से संबंधित है। ग्वालियर अभिलेख राजा भोज से संबंधित है, है कि नहीं?
<clears throat> ग्वालियर। ग्वालियर अभिलेख राजा भोज से संबंधित है। नेक्स्ट दोस्तों, हाथी गुम्फा हाथी गुम्फा अभिलेख ये किससे संबंधित है? खारवेल से संबंधित है। किस शासक से? खारवेल। अब देखो यहाँ है दोस्तों हाथी। हाथी बहुत बड़ा जानवर होता है और अगर भोजन ज़्यादा खाता है भाई, उसका पेट बड़ा होता है, हाथी बड़ा होता है तो खाएगा भी ज़्यादा, है कि नहीं? तो हाथी गुफा अभिलेख किससे संबंधित है? खारवेल से। हाथी बड़ा जानवर होता है, खाना खाता ज़्यादा है है कि नहीं? खास हो जाए क्या? खारवेल। तो हाथी गुफा अभिलेख किससे संबंधित है? खारवेल से संबंधित है। नेक्स्ट दोस्तों, जूनागढ़। जूनागढ़ या गिरनार अभिलेख, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये किस शासक से संबंधित है दोस्तों? रुद्रदामन से संबंधित है। है कि नहीं? जूनागढ़, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जूनागढ़ का अभिलेख किस किस शासक संबंधित है परीक्षाओं पूछा जाता है। तो ये दोस्त दोस्तों रुद्रदामन से है। ऐसे पूछ लीजिए, रुद्रदामन का जूनागढ़ जूनागढ़ अभिलेख किसका? रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख। ऐसे हम लोग याद कर लेंगे। अगला है दोस्तों एहोल अभिलेख। एहोल अभिलेख ये किस शासक संबंधित है? पुलकेशियन द्वितीय से संबंधित है। कौन सा अभिलेख? एहोल अभिलेख। अब देखो दोस्तों, है यहाँ होल, यहाँ है पुल, यानी पुल में क्या होता है? पुल में होल होता है। भाई पुल में क्या होता है? होल नहीं होता है, पुल में होल होता है। होल हो जाए क्या? होल हो जाएगा एहोल अभिलेख। और किससे संबंधित है? पुल हो जाएगा पुलकेशियन द्वितीय। पूछेगा एहोल अभिलेख किससे संबंधित है? पुलकेशियन द्वितीय से संबंधित है। भाई पुल में होल रहता है, होल हो जाएगा एहोल। एहोल अभिलेख किससे संबंधित है? पुलकेशियन द्वितीय संबंधित है। तो इतना बच्चों आप लोग को मालूम रहना चाहिए। बहुत सरल तरीका है दोस्तों, थोड़ा ध्यान दोगे तो काम हो जाएगा। अब है देवपाड़ा अभिलेख, ये किससे संबंधित है दोस्तों? विजय सेन से संबंधित है देवपाड़ा। अब दोस्तों इसको तुम लोग टिस कैसे याद करेंगे? यहाँ है देव, यानी माता पिता देव होते हैं, भगवान भी देव होते हैं। देव पाड़ा यानी देव क्या कहते हैं? पैर पड़ते हैं। भाई पैर पड़ने किसके लिए? विजय के लिए। जैसे लड़ाई करने के लिए जा रहे हैं, कहीं परीक्षा ही देने जा रहे हैं, तो क्यों हम लोग देव पढ़ते हैं? यानी माता पिता के क्या करते हैं? पैर पड़ते हैं, और देवी देवता के भी पैर पड़ते हैं। देव पाड़ा, देव देव क्या करते हैं? पैर पड़ते हैं। किसके लिए? विजय के लिए, है कि नहीं? विजय के लिए देव हम लोग उनके पैर पड़ते हैं। तो पैर हो जाए क्या? देव पाड़ा अभिलेख किससे संबंधित है? विजय सेन से संबंधित है, है कि नहीं? अगला है दोस्तों, लास्ट है, सॉरी, नासिक अभिलेख। नासिक अभिलेख ये किससे संबंधित है दोस्तों? गौतमी बलश्री से है। अब दोस्तों इसको नोटिस कैसे देखेंगे? यहाँ है नासिक, यानी जो ईश्वर को मानता है उसे हम लोग, ऊपर वालों को जो ईश्वर को मानता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? नास्तिक। और जो नहीं मानता उसे क्या कहते हैं? आस्तिक, है कि नहीं? तो गौतमी बना लें गौतम बुद्ध, है कि नहीं? गौतम बुद्ध क्या थे? आस्तिक थे कि नास्तिक? आस्तिक थे भाई। तो नासिक अभिलेख किससे संबंधित है? गौतमी बलश्री से संबंधित है।
अब है दोस्तों प्राग ऐतिहासिक काल, जो हमारा अगला टॉपिक चलेगा प्राग ऐतिहासिक काल चलेगा। अब अगले टॉपिक पार्ट तीन में आप लोग जो है दोस्तों प्राग ऐतिहासिक काल में जो है के बारे में पढ़ेंगे, है कि नहीं। प्राग ऐतिहासिक काल किसे कहते हैं दोस्तों? प्राग ऐतिहासिक काल वह काल है दोस्तों जिसके, जिसके विषय में कोई लिखित सामग्री नहीं उपलब्ध होती है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? प्राग ऐतिहासिक काल। ये हमारा दोस्तों जो है पार्ट तीन में चलेगा। प्राग ऐतिहासिक काल किसे कहते हैं दोस्तों? प्राग ऐतिहासिक काल उस काल को कहते हैं जिसके विषय में कोई लिखित सामग्री ऊपर उपलब्ध नहीं होती है। और जो है हम लोग को साक्ष्य कहाँ से मिलता है दोस्तों? यानी जो खुदाई उदाई से प्राप्त होता है, पुरातात्विक स्रोत से जो है प्राप्त होता है, है कि नहीं। इसकी जानकारी हम लोग कहाँ से, यानी खुदाई उदाई से जो है प्राप्त होती है, है कि नहीं। तो प्राग ऐतिहासिक काल मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पूछेगा प्राग ऐतिहासिक काल किसे कहते हैं दोस्तों? प्राग ऐतिहासिक काल वह काल है जिसके विषय में कोई लिखित साक्ष्य, कोई लिखित सामग्री नहीं मिलती है। और जो है, और लिखित सामग्री मिलती कहाँ से है? खुदाई वगैरह से प्राप्त होती है दोस्तों। तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? प्राग ऐतिहासिक काल कहते हैं। दोस्तों यही से हमारा वीडियो आज के लिए बस इतना ही। तो दोस्तों हमारा वीडियो पसंद हो तो आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी को दबा दीजिए ताकि हम जो भी वीडियो बनाएं आपको सबसे पहले जो है वीडियो मिले, है कि नहीं दोस्तों। कोई पैसा नहीं खर्च है आपका, आप लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, कोई आपका बैलेंस नहीं कटेगा, है कि नहीं। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का दोस्तों। इसके तीसरा पार्ट हम अगले नेक्स्ट डे लेके आएंगे, है कि नहीं। Thank you, thank you so much.